भाई देखिए साहब, एक ऐसा टॉपिक जो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसी के वजह से आप अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से नहीं कर पाते हैं और जब भी तैयारी करने जाते हैं आपको पता भी नहीं चलता और आपको नींद लग जाती है और पढ़ते पढ़ते आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स सो जाते हैं। या फिर जब भी हम एनर्जी के साथ पढ़ाई करने जाते हैं, एक दो घंटे बाद हमें नींद आने लगती है और ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। इसी प्रॉब्लम के कारण हम अपनी पढ़ाई नियमित रूप से और कॉन्सेंट्रेट होकर नहीं कर पाते हैं। तो आज इस वीडियो के माध्यम से इसका पूरा इलाज किया जाएगा। आप सभी को इस ज़बरदस्त टॉपिक पे इतनी तगड़ी इंफॉर्मेशन शेयर की जाएगी कि फिर पढ़ते समय आप कभी नहीं सोएंगे और लगातार आठ आठ घंटे आप बिना सोए पढ़ पाएंगे। सो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और इसी तरीके से स्टूडेंट्स Smart Study Tips से रिलेटेड इस चैनल पर वीडियोस बनाई जाती है, तो अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप जुड़ सकते हैं। बस आपको Motivation Wale Bhaiya चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट जैसे ही पढ़ने जाते हैं, होता क्या है कि जब तक तो चीज़ें समझ में आती हैं तब तक तो बहुत अच्छे तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन जैसे ही एक क्वेश्चन फंस गया फिर दिमाग उधर की तरफ खो गया और फिर कॉपी किताब बंद और सो गए। ये सबसे बड़ी गलती है। कहीं ना कहीं अगर एग्ज़ाम के दो महीने पहले से अगर आप ऐसी गलती कर रहे हैं तो इसका बड़ी भयंकर परिणाम भुगतना पड़ सकता है स्टूडेंट्स। मैं आप सभी से पूछता हूं और मैं जानता भी हूं कि बहुत सारे स्टूडेंट दिन में भी सोते हैं। अब आप में से अगर कोई स्टूडेंट हैं तो ईमानदारी से कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन दिन में सोता है। ये सबसे गंदी आदत है। अगर आप दिन में सोते हैं तो आप अपना समय और बर्बाद कर रहे हैं, है ना। As a student exam time में सिर्फ और सिर्फ आपको छः से सात घंटे की नींद लेनी चाहिए। मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना रखा है कि एक स्टूडेंट्स को दिन भर में कितने दिन, अ, कितने घंटे सोना चाहिए, यानी एक दिन में उसको कितने घंटे सोना चाहिए। तो उसमें अगर आप स्टूडेंट हैं तो छः से सात घंटे मात्र आप इसकी नींद लेंगे तो आप बिल्कुल फ्रेशनेस फील करेंगे, ना कि बारह से तेरह घंटा सोए ही रहेंगे तो पढ़ेंगे क्या घंटा। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट अगर ये चीज़ आपको ध्यान रहेगी तो आप अपने दिमाग में सारी चीज़ों को फिट करके और अपनी पढ़ाई पे बिल्कुल कंसंट्रेट कर सकते हैं। जो जो चीज़ पढ़ना चाहें उसको अपने निश्चित समय के अनुसार बहुत अच्छे से ट्राई कर पाएंगे। एक आप स्टूडेंट हैं, आप ज़रा देखिए, आप इस वक्त सो रहे हैं और बहुत सारे ऐसे टॉपर स्टूडेंट हैं जो अपने दिमाग में ये टारगेट बना के चल चुके हैं कि मुझे अपने एग्ज़ाम्स में टॉपर बनना है, मुझे अपने एग्ज़ाम्स में नाइन्टी परसेंट स्कोर करना है। तो वो इस समय पढ़ रहे होंगे लेकिन आप सो रहे हैं, आपको नहीं पता, क्योंकि जब ये चीज़ बीत जाएगी, जब आप अपने एग्ज़ाम को दे लेंगे, जब रिजल्ट आएगा तब आपको रियलाइज होगा कि कहीं ना कहीं हमारा समय अगर फिर से मिल जाता तो मैं और भी मेहनत करता और एग्ज़ाम्स में अच्छा प्रदर्शन करता। लेकिन वही बात होती है कि पाछे पछताए क्या जब चिड़िया चुग गई खेत।
इसलिए आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैं ये कहना चाहूँगा कि दिन में अगर सोने की आपकी बुरी आदत है तो आज से ही उसको छोड़िए, अपने दिमाग को ये समझाइए कि सिर्फ दो महीना साहब, सिर्फ दो महीना अगर मैं दिन में नहीं सोऊंगा और बहुत अच्छे तरीके से अपनी तैयारी को करूंगा, जिस समय मैं सो रहा हूं उस समय अच्छे तरीके से अगर फोकस होकर तैयारी करूंगा तो मेरा निश्चित तौर पे परिणाम जो है वो बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। और मैं ये नहीं कहता कि सोना बुरा है, लेकिन हाँ, जितना आपको लिमिट दी गई है उसके अनुसार सोइए ना, छः से सात घंटे सोइए, उसके बाद का जो समय है उसको अच्छे से यूटिलाइज कीजिए, क्योंकि बहुत सारे आपके साथ के लाखों टॉपर स्टूडेंट्स इस समय बहुत ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ चुका है और आप सो रहे हैं। ये गलत बात है साहब। अब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स कहेंगे कि साहब तो नींद को कैसे भगाएं। इसका एक बहुत ज़बरदस्त मोटिवेशन है ना, अपने माँ बाप को देखिए ना महाराज, आपके माँ बाप आपके लिए कितना परिश्रम करते हैं। अगर आप एक दिन अपने माँ बाप को ऑब्जर्व कर लेंगे कि हमें इतनी खुशियाँ देने के लिए, हमें कॉपी किताब देने के लिए, हमें कोई असुविधा ना हो, इसके लिए ये कितना मेहनत करते हैं, तो आपका दिमाग ठिकाने आ जाएगा। अगर ये चीज़ आपको पता चल जाएगी स्टूडेंट्स, आपकी नींद भग जाएगी, कसम से कहता हूँ। और फिर आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ऊंचाइयों तक छूने के लिए, बहुत ज़बरदस्त प्रदर्शन करने के लिए इतना ज़्यादा मेहनत करेंगे कि फिर आप इसके बारे में सोच नहीं सकते। इसलिए आज से ये बुरी आदत छोड़िए। अगर दिन में सोते हैं या पढ़ते समय अगर आपको नींद लगती है तो उस समय पढ़ना बंद कर दीजिए, बाहर जाके टहल के आ जाइए या पानी पी लीजिए या इधर-उधर घूम लीजिए। अगर आपका अगर आप उसी तरीके से जो है वो पढ़ना चाहेंगे कि नींद आ रही है उसी में पढ़ते रहेंगे तो कब नींद अपने चपेट में आपको ले लेगी आपको पता नहीं चलेगा। इसलिए जब भी आपको ये एहसास हो कि पढ़ते समय मैं झप रहा हूँ या सोने की कोशिश कर रहा हूँ, तुरंत कॉपी किताब बंद होना चाहिए और 10 मिनट बाहर आप टहल के आइए या चाय पी लीजिए, ये सबसे तगड़ा उपाय है। और इस तरीके से मात्र दो महीने की तैयारी स्टूडेंट्स ना एकदम कंठस्थ होके कर दीजिए, एकदम स्ट्रिक्ट होके कर दीजिए, डेफिनेटली आप अपने एग्जाम्स में बहुत ज़बरदस्त प्रदर्शन कर पाएंगे। और अपने लिए नहीं तो कम से कम अपने माँ बाप को खुशी देने के लिए तो कीजिए स्टूडेंट्स, क्योंकि समय बड़ा बलवान होता है स्टूडेंट्स। ये चीज़ अगर आपको अभी नहीं समझ में आ रही है तो आपको बाद में बहुत समझ में आने वाली है। इसलिए ये चीज़ आप अपने दिमाग में फिट कर लीजिए और आज से नींद गायब होनी चाहिए। और जब आप पढ़ाई करें बिल्कुल कंसंट्रेट होकर पढ़ाई करना चाहिए। ऐसा नहीं कि पढ़ते पढ़ते सो भी रहे हैं, फिर नींद भी टूट रहा है, फिर पढ़ भी रहे हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। फिर आप दिखावटी का पढ़ाई कर रहे हैं।
ये चीज़ याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि ज़िंदगी को आसान नहीं, बस खुद को मजबूत बनाना पड़ता है। सही समय कभी नहीं आता मेरे दोस्त, बस समय को सही बनाना पड़ता है, बस समय को सही बनाना पड़ता है। ये लाइन आपको कैसी लगी हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। अगर आपको हमारी बातें पसंद आई तो फटाफट से एक वीडियो को लाइक they दीजिए। और भी बहुत सारी वीडियोस पड़े हैं, मोटिवेशन वीडियोस पड़े हैं।